हेलो दोस्तों, welcome back to a new video. तो अगर आपके vehicle की RC कहीं खो गई है, ख़राब हो गई है, या फिर आपके पास कागज़ वाली RC है और आप प्लास्टिक कार्ड वाली RC बनवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो प्लास्टिक कार्ड RC बनवाने के लिए आप online अप्लाई कर सकते हैं। इस video में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि आप duplicate RC बनवाने के लिए कैसे online अप्लाई कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। चलिए चलते हैं video की तरफ। Duplicate RC apply करने के लिए आपको Parivahan dot G O V dot in website पर आना होगा। आप गूगल पर परिवहन लिखकर सर्च करेंगे तो जो फर्स्ट लिंक आएगा उसी वेबसाइट को आपको ओपन करना है। वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से आप डायरेक्टली वेबसाइट पर पहुंच सकते हैं। होम पेज ओपन होने के बाद आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ लाइसेंस रिलेटेड बहुत सारी सर्विस आपको मिलेंगी। उसके बिल्कुल नीचे vehicle रिलेटेड सर्विसेज में आपको जाना है। यहाँ जो फर्स्ट टैब है vehicle रजिस्ट्रेशन, इसको आपको ओपन कर लेना है। अब यहाँ आपको अपना स्टेट चूज़ कर लेना है जहाँ आपने रजिस्ट्रेशन vehicle का करवाया हुआ है। फॉर एग्जांपल मेरा रजिस्ट्रेशन पंजाब का है तो मैंने पंजाब सेलेक्ट किया है। अब यहाँ आपको vehicle रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक करना है और नीचे अपना vehicle का रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर कर देना है। उसके नीचे आपकी स्टेट बाय डिफ़ॉल्ट सेट हो जाएगी जो आपने पहले एंटर की थी। इसके बाद रजिस्टरिंग अथॉरिटी पे क्लिक करेंगे और नीचे आरटीओ सिलेक्ट करेंगे जो भी आपके एरिया का आरटीओ पड़ता है। फॉर एग्जांपल मेरा रजिस्ट्रेशन मोहाली का है तो मैं यहाँ से साहिबजादा अजीत सिंह नगर मोहाली सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद अब आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है तो एक न्यू विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। बट यहाँ आपको ये ध्यान रखना है कि RC अप्लाई करने से पहले आपका मोबाइल नंबर उसमें अपडेट होना चाहिए। तो वो चेक करने के लिए आपको पहले मोबाइल नंबर अपडेट का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है। इस पॉपअप को आपको यस क्लिक कर देना है। अब कुछ डिटेल्स आपको यहाँ एंटर करनी है, जैसे vehicle registration number, chassis number, engine number, registration date, registration valid up to date. ये सारी डिटेल्स आपको अपनी RC पे मिल जाएंगी। आपको यहाँ सारी डिटेल्स अच्छे से एंटर करनी है। कुछ भी मिस्टेक हुई तो आप प्रोसेस में आगे फॉरवर्ड मूव नहीं कर पाएंगे। तो डिटेल्स एंटर करने के बाद शो डिटेल्स के टैब पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने आपके vehicle की पूरी डिटेल्स आ जाएगी, जिसमें आपका एड्रेस से लेकर आपके नेम तक सब कुछ होगा। अब यहाँ आपको मोबाइल नंबर वाला कॉलम चेक करना है। अगर उसमें मोबाइल नंबर आपका करेक्ट है तो आप यहीं से बैक हो जाएंगे। बट अगर यहाँ मोबाइल नंबर नहीं है या गलत मोबाइल नंबर अपडेट है तो आप उसको चेंज भी यहाँ से कर सकते हैं। देखिए जैसे अभी मेरा मोबाइल नंबर वाला कॉलम खाली है तो मैंने यहाँ अपना जो मोबाइल नंबर अटैच करना है उसको फिल करके जनरेट ओटीपी के टैब पर क्लिक कर दिया है। तो मेरे इसी नंबर पे एक ओटीपी मुझे रिसीव होगा।
वो ओटीपी आपको नीचे दिए गए बॉक्स में एंटर कर देना है और सेव डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और इस पॉपअप को येस कर देना है। येस करने के बाद आप देखेंगे कि आपकी स्क्रीन पे मैसेज आ जाएगा, mobile number has been updated successfully. मतलब अब आपका मोबाइल नंबर आपकी RC के साथ ऑनलाइन अपडेट हो चुका है। इसके बाद हम duplicate RC के लिए अप्लाई करेंगे। इसके लिए या तो आप सर्विसेज में RC रिलेटेड सर्विसेज में जाके फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आपको होम पेज पे ही सेकंड ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ आपके vehicle का रजिस्ट्रेशन नंबर ऑलरेडी एंटर होगा। आपको अपने चैसी के लास्ट फाइव कैरेक्टर्स यहाँ पे एंटर करने होंगे नीचे दिए गए बॉक्स में। चैसी नंबर एंटर करने के बाद वेरीफाई डिटेल्स के टैब पर क्लिक कर देना है। यहाँ जनरेट ओटीपी के टैब पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड हो जाएगा। ये ओटीपी आपको नीचे दिए गए बॉक्स में फिल करने के बाद सबमिट के टैब पर क्लिक कर देना है। अब नेक्स्ट पेज पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ आपको duplicate RC वाले कॉलम पर टिक कर देना है। इसके नीचे आपको duplicate RC का रीज़न भी भरना पड़ेगा कि आप duplicate RC क्यों मंगवाना चाहते हैं। तो रीज़न में आपको दो तीन ऑप्शन मिलेंगे। तो अगर आपकी RC खो गई है तो आप लॉस्ट, और अगर चोरी हो गई है तो थेफ्ट का ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। बट यहाँ आपको एफआईआर की कॉपी भी लगानी पड़ेगी। तो जैसे हमारी कागज़ वाली RC थी और हमें प्लास्टिक कार्ड वाली चाहिए तो हम यहाँ अदर का रीज़न सिलेक्ट करेंगे और रीज़न में लिख देंगे प्लास्टिक कार्ड। अब नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपके vehicle की इंश्योरेंस डिटेल आपको यहाँ दिख जाएगी। उसके नीचे फ़ी पैनल का एक टैब होगा, वहाँ पे प्लास्टिक कार्ड RC मंगवाने का जितनी भी कॉस्टिंग होगी उसका टोटल आपको यहाँ दिया गया होगा। आप देख सकते हैं society fees 200, postal fee 35 rupees और स्मार्ट कार्ड फीस जो आपकी है वो भी 200 रुपीज़ होगी। तो आपका टोटल बन जाएगा 435 रुपीज़। तो टोटल 435 रुपीज़ आपको यहाँ प्लास्टिक कार्ड के लिए पे करने पड़ेंगे। सेव एज ड्राफ्ट करने के बाद आगे आपको एक पेमेंट गेटवे मिल जाएगा, उसके थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद रिसिप्ट की आपको फ़ोटोकॉपी निकाल लेनी है और फ़ोटोकॉपी के साथ आपको ओरिजिनल RC अटैच करनी है। अगर RC आपकी खो गई है तो आपको एफआईआर की कॉपी साथ में अटैच करके अपने एरिया के आरटीओ ऑफिस में सबमिट करवा देनी है। सबमिट करने के बाद बाय पोस्ट आपके दिए गए एड्रेस पर आपकी प्लास्टिक कार्ड RC सेंड कर दी जाएगी। तो अगर आपकी RC खो गई है, चोरी हो गई है या आप प्लास्टिक कार्ड वाली RC बनवाना चाहते हैं तो इस प्रोसेस के थ्रू आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं ऐसी ही एक और नॉलेजेबल वीडियो के साथ।